Hello friends, this is Amit and you watching AJ the Informer YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग कॉलेज यूनिवर्सिटी के अंदर जो एडमिशन की प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है, उसके बारे में जानकारी देंगे। जितने भी हरियाणा वाले स्टूडेंट्स हैं उनके बारे में दोस्तों सारी जानकारी मैं दूंगा। कब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, कब आपकी पहली, दूसरी, तीसरी लिस्ट लगेगी, कब आपको डॉक्यूमेंट्स जमा करवाने होंगे, कब तक आप अपनी फ़ीस जमा करवा सकते हैं और कब तक आप अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी के लिए कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, 16 से 26 अगस्त के बीच में आप किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 16 से 26 अगस्त के बीच में आपके रजिस्ट्रेशन होंगे, 10 दिन के लिए ये ओपन रहने वाले हैं। 18 से 28 अगस्त के बीच में, 18 से 28 अगस्त के बीच में आपका ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। 2 सितंबर को आपकी पहली लिस्ट लगेगी, याद रखिएगा 2 सितंबर को पहली लिस्ट लगेगी। 2 से 6 सितंबर के बीच में पहली लिस्ट के जितने भी स्टूडेंट्स होंगे वो अपनी ऑनलाइन फ़ीस जमा करवा सकते हैं। 2 सितंबर से 6 सितंबर के बीच में आप अपनी ऑनलाइन फ़ीस जमा करवा सकते हैं, जितने भी स्टूडेंट्स पहली लिस्ट में कवर होंगे। अब बात करें दोस्तों दूसरी लिस्ट के बारे में, तो दोस्तों दूसरी लिस्ट आपकी 8 सितंबर को लगेगी हर यूनिवर्सिटी कॉलेज में। 8 से 11 सितंबर के बीच में आप ऑनलाइन फ़ीस जमा करवा सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट्स दूसरी लिस्ट में कवर होंगे वो अपनी ऑनलाइन फ़ीस 8 सितंबर से 11 सितंबर के बीच में जमा करवा सकते हैं ऑनलाइन मोड में। अब बात करें तीसरी लिस्ट के बारे में दोस्तों, तीसरी लिस्ट इसी आधार पर लगती है कि कितनी सीटें किस कॉलेज यूनिवर्सिटी में बची हुई हैं, उसी के आधार पर तीसरी लिस्ट, चौथी लिस्ट और पांचवी लिस्ट भी लगाई जाती है बहुत सारे कॉलेजों में। तो 13 सितंबर को ये तीसरी लिस्ट लगेगी। बाकी जितनी भी किसी भी कॉलेज में यूनिवर्सिटी में सीटें बच जाएंगी उसी आधार पर चौथी लिस्ट और उसी आधार पर पांचवी लिस्ट भी लगेगी। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आपको आने वाले समय में किस यूनिवर्सिटी में किस कॉलेज में कितने नंबरों पर लिस्ट लगी है उन सभी की जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों, आपके पास कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। दसवीं का प्रमाण पत्र, बारहवीं का प्रमाण पत्र, रिहायशी प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज फोटो, आय प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र, email ID, mobile number, migration प्रमाण पत्र, बैंक खाते के पासबुक की फोटोकॉपी, ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र, एनएसएस एनसीसी स्पोर्ट्स प्रमाण पत्र अगर आपने ये किए हुए हैं तो फैमिली आईडी, ध्यान रखिएगा फैमिली आईडी भी अब की बार ज़रूरी है। दोस्तों ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप अगर हरियाणा के यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं तो ये सभी जो दस्तावेज़ हैं आपके पास होने ही चाहिए। दोस्तों जल्दी ही जो ये लिस्ट लगने वाली है अभी, उन सभी के बारे में आपको जानकारी लगातार हमारे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाई जाएगी। दोस्तों आपके कोई कमेंट्स हो, कोई डाउट्स हो, कोई कंप्लेंट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।